Hello students, welcome to Roshan Ki class यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप सभी का आज की इस लेसन प्लान की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे संस्कृत विषय की यहाँ पे पाठ्य योजना, जिसका उप विषय होगा व्याकरण। तो पूरी वीडियो देखिएगा, काफ़ी बच्चे यहाँ पे संस्कृत की पाठ्य योजना के लिए रिक्वेस्ट कर रहे थे, तो उन सभी के लिए ये है। चाहे आप क्लास सिक्स को पढ़ाना चाहते हैं, क्लास ना एट्थ को पढ़ाना चाहते हैं, क्लास नाइन्थ को पढ़ाना चाहते हैं, क्लास टेंथ को पढ़ाना चाहते हैं, या फिर क्लास सेवन्थ को पढ़ाना चाहते हैं, किसी भी क्लास में आप व्याकरण का ये टॉपिक पढ़ा सकते हैं। ठीक है, बस थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन क्लास टेंथ में पढ़ाएंगे तो आप पहले से बच्चों को पढ़ा चुके होंगे कक्षा छः सात आठ में, तो उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन अच्छा करना पड़ेगा, ज़्यादा करना पड़ेगा, चीज़ों को डिटेल में बताना पड़ेगा। कक्षा छः को पढ़ा रहे हैं तो आपको बस कारक के बारे में हल्का हल्का बता देंगे तो भी काम चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। और वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को वीडियो से हेल्प मिलती है, लाभ मिलता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। और ऐसी वीडियो देखने के लिए किसी भी विषय का, किसी भी क्लास का, आप लोग Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आप सभी को पता है जिस पेज पे आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके बीचों बीच आप सबसे पहले यहाँ पे विद्यालय का नाम जो लिखा गया उसके ऊपर आपको सबसे पहले पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है। जैसे पाठ्य योजना एक, पाठ्य योजना दो, जो भी संख्या होगी उसको लिख लीजिएगा। उसके बाद आपको विद्यालय का नाम लिखना है जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है विद्यालयस्य नाम। और सबसे पहले यहाँ पे मैं बता दूँ, मैं संस्कृत कक्षा पाँच तक ही बस पढ़ा हूँ, क्लास फिफ्थ तक पढ़ा हूँ, तो मैं अच्छे से इसका उच्चारण नहीं कर पाऊँगा क्योंकि संस्कृत मेरा फेवरेट सब्जेक्ट नहीं है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों का हेल्प हो, सभी विषय की पाठ्य योजना आप तक प्रोवाइड की जाए, इसलिए मैं यहाँ पे पढ़ने की कोशिश करूँगा। कुछ अगर मिस्टेक होती है तो उसके लिए माफ़ करिएगा, क्योंकि मैं क्लास फिफ्थ तक ही पढ़ा हूँ। कुछ बच्चे कहते हैं सर क्लास एट्थ तक तो सब पढ़ते हैं, लेकिन क्लास फिफ्थ के बाद हम लोग के कॉलेज में आ, स्कूल में आ गया था कंप्यूटर, तो हमने कंप्यूटर ले लिया था, संस्कृत छोड़ दिया था। तो कक्षा पाँच तक जान ही रहे हैं, ज़्यादा पढ़ाई होती नहीं है। उसके बाद मैंने आज तक कभी भी संस्कृत नहीं पढ़ा हुआ है। तो आगे देखते हैं हम, आपको सारी चीज़ें क्लियर दिख रही होंगी। आप लोग संस्कृत का पाठ्य योजना बना रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप लोगों को संस्कृत मुझसे ज़्यादा आती होगी, तो आप लोग देख के लिख सकते हैं। फिर भी मैं हेल्प करूँगा आप लोगों की जहाँ तक यहाँ पे आप लोगों को जिस जिस चीज़ की जहाँ पे ज़रूरत होगी। उसके बाद कक्षा है यहाँ पे देखिए छः से लेकर दस तक मैं पहले बता चुका हूँ। कालांश है यानी कि किस पीरियड में आप जाएंगे इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए। दिनांक है यानी कि किस डेट में आपने ये पाठ्य योजना पढ़ाई है। विषय संस्कृतम व्याकरणम, और दिवस यहाँ पे अगर लिखने के लिए बोला जाए आपके कॉलेज में, जैसे सोमवार मंगलवार, तो लिखिएगा, नहीं तो काफ़ी कॉलेजेस में ये नहीं बोला जाता है, तो यहाँ पे मत लिखिएगा। अवधि है यहाँ पे पैंतीस मिनट का। और उसके बाद देखेंगे हमारा जो आज का प्रकरण है वो है कारक, ठीक है, व्याकरण का अच्छा टॉपिक है ये। नेक्स्ट हेडिंग आपका आता है सामान्योद्देश्यानि, यानी कि सामान्य उद्देश्य इसका हिंदी अर्थ होता है। इसका मतलब होता है कि आपका जो टॉपिक विषय है, आज का हमारा विषय क्या है, संस्कृत और संस्कृत का व्याकरण। तो ये चैप्टर पढ़, सब्जेक्ट पढ़ाने के बाद बच्चे क्या क्या सीखेंगे, संस्कृत विषय में वो रुचि लेंगे कि संस्कृत विषय की क्या नॉलेज उनको डेवलपमेंट होगी उनके अंदर, ये सारी चीज़ें सामान्य उद्देश्य में लिखी जाती है। कम से कम चार से पाँच पॉइंट, मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट लिखा जाता है। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है छात्रेषु संस्कृत व्याकरण प्रति रुचि उत्पा यहाँ पे उत्पादनम। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे दूसरा पॉइंट है, ये आप देख के लिख लीजिएगा सारी चीज़ें, मैं थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पे बता दे रहा हूँ, आप वीडियो रोकिएगा, वीडियो रोक के आराम से इस चीज़ को लिख लीजिएगा। चार पॉइंट यहाँ पे दिया गया, चारों पॉइंट लिख लीजिएगा। इसके अलावा भी अगर आपको कोई पॉइंट लिखना है तो वो भी लिख सकते हैं। मैं बता चुका हूँ मैं पहले कि इसमें मिनिमम चार से पाँच पॉइंट और मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट लिख सकते हैं। अगली हेडिंग देखेंगे, यहाँ पे आता है विशिष्टोद्देश्य, यानी यानी कि विशिष्ट उद्देश्य। इसका अर्थ होता है कि इसके अंदर आपको पॉइंट वाइज लिखना होता है। जो आपका टॉपिक होता है, जैसे हमारा आज का टॉपिक क्या है, कारक। तो कारक पढ़ाने के बाद बच्चे क्या क्या सीखेंगे इसके बारे में आप विशिष्ट उद्देश्य में कम से कम दो से तीन पॉइंट और मैक्सिमम चार से पाँच पॉइंट लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सर्वे छात्रा कारक विषय ज्ञान ज्ञान ज्ञास्यन्ति, ठीक है। उसके बाद है दूसरा पॉइंट यहाँ पे छात्र नवीन शब्दाना ज्ञान प्रदानम। नेक्स्ट यहाँ पे है छात्रा कारकस्य प्रकाश विषय ज्ञानयस्यन्ति, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे चार पॉइंट लिखा गया है। उसके बाद आता है आपका सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में यहाँ पे हेडिंग के अंतर्गत आपको उन सभी सामग्रियों के बारे में लिखना होता है जिसकी सहायता आप शिक्षण कार्य करने के लिए लेते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे सुधाखंड यानी कि चौक जिसको कहते हैं। इसके बाद है आपका झाड़नी शायद है लिखा गया ये, और उसके बाद लपेट फलक को इसको लिखा गया है, देख लीजिए क्या लिखा गया है, श्यामपट लिखा गया है, संकेति संकेतिका लिखा गया है, जो छड़ी होती है संकेतक। ये सारी चीज़ें लिखी गई। उसके बाद पूर्व ज्ञान है, पूर्व ज्ञान हेडिंग में आपको लिखना होता है कि बच्चों को अभी तक नॉलेज क्या है, इस चैप्टर को पढ़ने से पहले क्या नॉलेज है और इस चैप्टर को पढ़ने के बाद उनको क्या नॉलेज देना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया सर्वे छात्रा व्याकरण विषय सामान्यतः ज्ञानस्थित, ठीक है। ये उनको मतलब कि सामान्य ज्ञान, उनको व्याकरण विषय का सामान्य नॉलेज है। अब आता है लेसन प्लान का सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग यहाँ पे प्रस्तावना प्रश्नाम। यहाँ पे देखेंगे दो कॉलम बनाना होता है, छात्राध्यापक क्रिया, छात्राः क्रिया। छात्राध्यापक की जगह छात्राध्यापिका क्रिया कर लीजिएगा अगर आप छात्रा हैं तो। यहाँ पे कम से कम चार प्रश्न, तीन से चार प्रश्न और मैक्सिमम पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है। तो पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे, रामस्य पत्नी सीता अस्ति, ये आप वाक्य बोलेंगे बच्चों के सामने। उसके बाद इससे प्रश्न पूछेंगे, वा, वाक्यस्मिन यहाँ पे रेखा चिन्ह ये इसके लिए बोल रहा है, यहाँ पे पद किम, तो बच्चा बोलेगा रामस्य। दूसरा प्रश्न बनेगा रामे का संज्ञा अस्ति, बच्चा बोलेगा व्यक्तिवाचक। तीसरा प्रश्न है रामस्य पत्नी का अस्ति, बच्चे बोलेंगे सीता। चौथा प्रश्न है सीता रामस्य मध्य सप्रयोगस्य का आवश्यकता भवन्ति जयंती। तो यहाँ पे बच्चे इसका संभावित उत्तर देंगे। देखिए यहाँ पे लिखा गया संभावित उत्तर, उसके बाद समस्यात्मक यहाँ पे लिखा गया है। जैसे समस्यात्मक होगा अपना उद्देश्य कथन बोलेंगे आप। उद्देश्य कथन में देखिए यहाँ पे लिखा गया प्रयास छात्रा अद्वय कारक विषय विस्तृत अध्ययनम करिष्यामः, यानी कि छात्र छात्र प्रिय छात्रों आज हम कारक विषय के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। अब बच्चों को पता चल गया कि आप क्या चैप्टर पढ़ाने वाले हैं, तो उस चैप्टर को प्रस्तुत कर सकते हैं। यहाँ पे उसको हेडिंग डाला गया प्रस्तुतिकरण। तीन कॉलम बनाया गया, छात्राध्यापक कथन, छात्रा कथन, श्यामपट कार्यम।
पहला यहाँ पे छात्राध्यापक कथन में देखिए लिखा गया है कारकस्य परिभाषा, संज्ञा सर्वनाम च अन्य शब्दाना स संबंध बोधयन्ति स कारक कथयन्ते। ठीक है, इसके बारे में बताया गया है। उसके बाद कारक से प्रकाश यहाँ पे डाला गया है, अष्ट प्रकाश, यहाँ पे आठ प्रकार हैं इसके। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। यही सारी चीज़ें देखिए श्यामपट्ट वाले कॉलम में भी लिखे जाएंगे ये सारी चीज़ें। उसके बाद यहाँ पे छात्र वाले कॉलम में लिखा गया सभी छात्र ध्यानपूर्वक शोषयन्ति तथा च मुख्य बिंदु लिखयन्ति, यानी कि सभी छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और मुख्य बिंदु को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। कारकस्य चिन्ह विभाजन, यहाँ पे देखिए कारक का चिन्ह बताया गया है, कारक यहाँ पे कारक का चिन्ह है, कर्ता है ने से इसको बत, मतलब चिन्ह इसका है, कर्म है इसको को से कहते हैं, करण है से द्वारा, संप्रदान है के लिए, अपादान है से अलग, संबंध है जो काके की रारे री, अधिकरण कारक है मे पे पर, संबोधन है हे अरे। ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखेंगे, सैम्पल वाले पे भी लिखा गया है सारी चीज़ें, यही सारी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वही सैम्पल पे लिखी जाती हैं। इसको आप वीडियो रोक के लिख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपका आता है यहाँ पे उदा उदाहरणम, यानी कि उदाहरण दिया गया है। कर्ता कारक का क्या उदाहरण है, रामा गच्छन्ति, यहाँ पे रामा जो है वो कर्ता कारक है। कर्म कारक, कारक में हरि भजति, तो यहाँ पे हरि जो है वो कर्म है। करण कारक में मोहन कमलेन लिखति, यानी कि जो मोहन है वो कमल से लिख रहा है, कलम से लिख रहा है, तो कलमेन जो होगा वो करण है। संप्रदान में कारक का यहाँ पे उदाहरण है देखिए, दानाय धनम, ठीक है। अगला है अपादान कारक, वृक्षा पत्राणि पतंति। छठवां है संबंध कारक का उदाहरण, रामा से पत्नी सीता। सतवां है अधिकरण कारक का, तिलेषु तैलब तैलम अस्ति। आठवां है संबोधन कारक, हे राम, ठीक है, संबोधन कारक हो गया। अब यहाँ पे बोध प्रश्न आता है। बोध प्रश्न देखिए लिखा गया है, एक तरफ छात्राध्यापक का क्रिया, दूसरी तरफ छात्रा क्रिया। पहला यहाँ पे प्रश्न है कारक से परिभाषा वदतु, तो बच्चा बोलेगा यहाँ पे कर, मतलब कारक का परिभाषा बताइए, तो बच्चा बोलेगा संज्ञा सर्वनाम च अन्य शब्दान स संबंध बोधयन्ति। दूसरा प्रश्न है कारक से कति प्रकाश संत अष्ट, आठ प्रकार के। तीसरा प्रश्न है कर्म कारकस्य कारण कारक चिन्ह का, तो इसका चिन्ह है को। चौथा प्रश्न है अपादान कारक कारक से कारक चिन्ह क से अलग, ये चिन्ह है इसका। सातवां, अब इसके बाद आता है मूल्यांकन प्रश्न। मूल्यांकन प्रश्न पहला प्रश्न है रामा गच्छन्ति कस्य कारकस्य उदाहरण अस्ति, इसका होगा कर्ता कारक। दूसरा प्रश्न है संबोधन कारकस्य कारक चिन्ह का हे अरे। तीसरा प्रश्न है संबंध कारकस्य उदाहरण वदतु, रामस्य पत्नी सीता। चौथा प्रश्न है कारक कर्ता कारकस्य कारक चिन्ह का, इसका अर्थ है, इसका आंसर है ने। और पांचवा प्रश्न है यहाँ पे संबोधन कारकस्य उदाहरण वदतु, बच्चा इसका आंसर देगा हे राम। अब इसके बाद आता है लास्ट हेडिंग यहाँ पे गृह कार्यम। गृह कार्य में बच्चों को घर से करके लाने के लिए होमवर्क दिया जाता है, जिससे आपका जो उद्देश्य होता है पढ़ाने का, बच्चा जब घर पे जाएगा उसको रिवाइज करेगा तो उसको अच्छी तरीके से उसको रिवाइज कर लेगा, आपकी चीज़ों को याद करेगा तो उसको अच्छे से वो चैप्टर तैयार हो जाएगा। तो आपका जो यहाँ पे उद्देश्य था कि ये चैप्टर पढ़ाने के बच्चे के बाद ये बच्चा सीखेगा, वो कंप्लीट हो जाएगा। तो उदाहरण यहाँ पे लास्ट में गृह कार्य जरूर दीजिए। तो गृह कार्य में देखिए लिखा गया है कारक परिभाषित परिभाषित कृत्या तस्य प्रकाशस्य वर्णन कुर्वन्ति, यानी कि कारक की परिभाषा लीजिए और उसके प्र, मतलब तथ्यों पे प्रकाश डालिए, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज का लेसन प्लान। जाहिर सी बात है कि मुझे संस्कृत नहीं पढ़ने आई होगी, आप लोग हंस भी रहे होंगे मेरे ऊपर कि कैसे टीचर हैं, इनको संस्कृत नहीं आती। तो जाहिर सी बात है सिर्फ संस्कृत ही नहीं आती मुझे सही से, बाकी सारे सब्जेक्ट आप लोग जो भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, मैं सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़ा दूंगा। और, और अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, आप लोगों का लाभ मिला हो, तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब मत करना मत भूलिएगा। आप लोगों के लिए यहाँ पे मैं सारे सब्जेक्ट के लेसन प्लान प्रोवाइड करता हूँ, चाहे वो बीएड से रिलेटेड हो, चाहे बीटीसी से रिलेटेड हो, कोई भी स्टूडेंट हो। Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए, बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और ये इस वीडियो की अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से जाके बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।